अक्सर किसी त्यौहार या फिर नए साल के अवसर पर आपके रिश्तेदार या फिर आपके दोस्त शुभकामनाएँ कुछ इस तरह देते हैं। नए साल के अवसर पर happy new ईयर, दिवाली के अवसर पर हैप्पी दिवाली, ईद के अवसर पर हैप्पी ईद। तो आप या ज़्यादातर लोग उसके बदले में ये रिप्लाई करते हैं same to you या फिर सेम या फिर the same to you. Same to you का मतलब होता है आपको भी, यानी जो वो कह रहा है उस चीज़ को आप भी कहना चाहते हैं तो फिर same to you का यूज़ करेंगे। जैसे वो कह रहा है happy new ईयर्स, तो आप कह रहे हैं same to you, इसका मतलब आपको भी नए साल का मुबारक हो। मगर आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में same to you के जगह और कौन-कौन सी फ्रेजेस है जिसका यूज़ हम लोग same to you के जगह कर सकते हैं। Hello guys, this is Nasir, welcome to my channel NA classroom. Video शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पास में एक बेल आइकन होगा, इसे भी क्लिक कर दें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जब भी कोई व्यक्ति कहे happy new ईयर तो आप इसका रिप्लाई कर सकते हैं लाइकवाइज। लाइकवाइज का मतलब होता है मैं भी वही विश करना चाहता हूँ। इसको और कुछ मिला सकते हैं इसमें, जैसे likewise greeting for the new year. दूसरा प्यारा सा रिप्लाई आप बैक एट यू बोल सकते हैं या फिर राइट बैक एट यू। इसमें कुछ और मिला सकते हैं, जैसे right back at you, have a great year, यानी मैं भी वही विश करता हूँ आपका साल बहुत ही अच्छा जाए, बहुत ही बढ़िया जाए। अब नेक्स्ट रिप्लाई है मी टू, यानी मी टू का मतलब होता है मैं भी वही कहना चाहता हूँ जो आप कहें मुझे, मी टू। जब आपका कोई फ्रेंड्स न्यू ईयर के अलावा किसी फेस्टिवल का भी विशेष करता हो तो आप सिंपली इसको सेम हियर करके रिप्लाई कर सकते हैं। जैसे कोई आपको बोला हैप्पी दिवाली तो आप बोल सकते हैं सेम हियर, यानी आपको भी दिवाली मुबारकबाद हो, दिवाली का विशेष हो। नेक्स्ट रिप्लाई है यू टू। यू टू का मतलब होता है आपको भी वही मुबारकबाद हो, सेम विशेष हो। चलिए इसके साथ कुछ और ऐड करते हैं, जैसे you too have an excellent year, यानी आपको भी एक शानदार साल का मुबारकबाद हो।
चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट फ्रेज के तरफ। नेक्स्ट फ्रेज है I second that. I second that का यूज़ तब होता है जब आप किसी बात से एग्री होते हैं और सेम चीज़ आप उसको कहना चाहते हैं। जैसे I second that have a good year ahead, यानी आने वाले साल आपके लिए भी अच्छा जाए। नेक्स्ट फ्रेज है डिटो। बहुत ही छोटा सा फ्रेज है, यानी एग्जैक्टली आप जो कहना चाहते हैं एग्जैक्टली सेम टू सेम, तो इस वर्ड का यूज़ करते हैं डिटो। इसके साथ और भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे ditto have a great year ahead. Next phrase है, बहुत ही प्यारा सा फ्रेज है, same applies to you. Same applies यानी वही चीज़ आपको भी अप्लाइज करते हैं, यानी वही मुबारकबाद आपको भी देते हैं। और उसके साथ ये भी यूज़ कर सकते हैं do great in the new year, यानी same applies to you do great in the new year, यानी आपको भी वही मुबारकबाद हो और नए साल में आप बहुत अच्छा करें। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट फ्रेज की तरफ। Same old same old happy new year, यानी हमेशा की तरह हमेशा की तरह आपको नए साल का मुबारकबाद हो। सिंपली सिर्फ सेम ओल्ड सेम ओल्ड करके ही बोल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप भी happy new ईयर साथ ऐड करें। नेक्स्ट फ्रेज है the applies to me as well, यानी जो मुझे आप विश किए हैं आपको भी वही मुबारकबाद हो। इससे पहले जो हम लोग देखे थे सेम अप्लाइज टू यू, इसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। चलिए चलते अपने नेक्स्ट फ्रेज की तरफ। नेक्स्ट फ्रेज है मी एज वेल, यानी मुझे जो विश किए आप सेम टू सेम आपको भी वो विश हो। नए साल की मुबारक आप कर रहे हैं happy new years, me as well आपको भी नए साल मुबारक हो। नेक्स्ट फ्रेज है wishing you a great year too, मतलब आपको भी एक नए साल की शुभकामनाएं हो। चलिए अब देखते हैं बहुत ही प्यारा सा phrase I wish the best to you too. इसका हिंदी मतलब देखेंगे, मैं चाहता हूँ आपका भी साल यानी आने वाला साल बेस्ट रहे, यानी बहुत अच्छा रहे, यही चाहता हूँ। चलिए अगर आपका बहुत ही क्लोज फ्रेंड आपको विश करता हो, जैसे वो कहें happy new ईयर, तो आप उसका रिप्लाई ऐसे कर सकते हैं, hey new year it's time to great cracking. करें है न्यू ईयर, यानी आप यही कहना चाहते हैं कि हाँ आपको भी नए साल मुबारक हो। और यहाँ पर it's time to, it's time मतलब ये समय है, गेट क्रैकिंग, क्रैकिंग का मतलब होता है बहुत ही एक्साइटेड वाला मोमेंट, यानी ये समय बहुत ही खुशी होने का मोमेंट है, बहुत ही एक्साइटेड का मोमेंट है। चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट फ्रेज के तरफ। नेक्स्ट फ्रेज है likewise have a spectacular year. Likewise, likewise यानी मैं भी विश करता हूँ, वैसा ही विश करता हूँ।
ईयर। स्पेक्टिकुलर का मतलब था बेहतरीन, आपका बेहतरीन साल जाए। नेक्स्ट फ्रेज है you just stole my wishes. Stole का मतलब ये ना समझ लीजिएगा कि चुरा लिया, मतलब आप उनसे यही कहना चाहते हैं मैं यही लाइन आपसे बोलने वाला था या बोलने वाली थी, आपने वो पहले ही कह दी। काफ़ी अच्छा फील होगा। आप विशेष की जगह ऐसा भी बोल सकते हैं you just stole my greetings. Eid के मौके पर अपने दोस्त या फिर अपने रिश्तेदार को आप विश करना चाहते हैं, आप इस तरह से विश कर सकते हैं, हैप्पी ईद सिंपली कह सकते हैं या फिर सिंपली eid mubarak भी बोल सकते हैं, या फिर इसको और अच्छे से बोलना चाहते हैं तो ऐसे बोलिए wishing you a very happy Eid. इसको और स्पेशल तौर पर आप विश कर सकते हैं मे दिस ईद। ईद की जगह आप दिवाली का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे may this Eid brings joys unlimited, यानी ये जो ईद है आपके लिए अनलिमिटेड खुशियाँ लेके आए, काफ़ी सुनहरा मौका लेके आए। इसका रिप्लाई आप यानी रिस्पॉन्स इस तरह से कर सकते हैं, back at you happy Eid, या दूसरी तरीके से बैक एट you eid mubarak, या फिर तीसरी तरीके से back at you wishing you a very happy Eid. तो हम लोग क्विकली बहुत ही शॉर्ट वाली रिप्लाई को देख लेते हैं जो आप शॉर्टली तौर पर करना चाहते हैं, जैसे likewise, back at you, the same to you, me too, you too, same here, me as well, back at you, right back at you. इनमें से सबसे अच्छा रिप्लाई आपको कौन सा लगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video guys, see you next video, take care, bye bye.